हाय एवरीवन, आज देखिए दो कलर में फिर एक बहुत ही प्यारा सा मैं आपके लिए Thalposh लेकर आई हूँ और इसे आप Thalposh की जगह यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसे doormat की जगह भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसके लिए दो कलर लिए हैं, पिंक और ग्रीन, और नौ नंबर की यहाँ पर हमने नीडल ली है। इन दो कलर के साथ हम इस Thalposh को बनाना सीखेंगे। बहुत ही प्यारा और सुंदर लगता है और इसे स्टार शेप में ये Paidan है हमारा और स्टार शेप में बिल्कुल एक आसान सा ये मैं Paidan आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बराबर में बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं इसी तरह से आपके लिए नए नए पैटर्न लेकर आती हूँ नए नए कलर में। तो यहाँ पर चलिए वीडियो को शुरू करेंगे और इस doormat को बनाना सीखेंगे या फिर इसे कह सकते हैं Thalposh, इसको हम बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले देखिए हम यहाँ पर इसमें ग्रीन कलर से फंदे डालेंगे। फंदे डालने के लिए देखिए तो यहाँ पर देखिए सबसे इजी तरीका मैं आपको बताऊंगी फंदे डालने का। यहाँ पर देखिए इस तरह से करते हुए हमें फंदे डालने हैं इसमें। ये देखिए आपको जैसे भी फंदे डालने हो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं इसी तरह से फंदे अपने यहाँ पर कास्ट ऑन कर रही हूँ। तो ये जैसे मैंने पांच फंदे डाले हैं तो यहाँ हम बीस फंदे डालेंगे ग्रीन कलर से। तो यहाँ पर देखिए मैंने टोटल बीस फंदे डाल लिए हैं ये ग्रीन कलर से। अब हम यहाँ पर देखिए दस फंदे डालेंगे पिंक कलर से। तो यहाँ पर हम दस फंदे डाल लेते हैं। ये देखिएगा हमने यहाँ पर दस फंदे डाल लिए हैं। और इस doormat को देखिएगा हम रॉन्ग साइड से शुरू करेंगे, यानी कि ये हमारी यहाँ पर उल्टी सिलाई मानी जाएगी। तो यहाँ से आपको ध्यान देना है, उल्टी सिलाई मानते हुए यहाँ पर हम देखिए पहले दो सिलाइयाँ बिल्कुल सिंपल बुनेंगे, उसके बाद हम अपना पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा पहला फंदा हम बगैर बुना उतारते हुए और ये जो फंदे जिस कलर से नज़र आएंगे उसी कलर से बनाएंगे। ये देखिएगा हम पिंक कलर के ये दस फंदे पिंक कलर से बनाएंगे, क्योंकि हमें इन्हें दोनों कलर को ज्वाइंट करना है, तो वो ध्यान से देख लीजिए, बाकी सिंपल है। यहाँ से देखिए ये दोनों जैसे अलग अलग हैं तो इनको ज्वाइंट करने के लिए धागे को ऐसे क्रॉस करेंगे, ये देखिएगा। और ये फंदे हम जो भी हैं ग्रीन कलर से इन्हें बुन लेंगे। तो ये सिलाई इसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए सिलाई हमने कंप्लीट कर ली। अब ये सिलाई भी सिंपल है, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और यहाँ से जो फंदे जिस कलर के नज़र आएंगे उसी कलर से बनाते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे और इस door mat में हम सारी सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए सिलाई हमने कंप्लीट कर ली। यह राइट साइड है तो हमने धागे को बैक साइड में ले जाकर क्रॉस किया है। अब आ गए हैं हम उल्टी सिलाई में। अब हम यहाँ से अपना पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो उसके लिए देखिए क्या करना है, आप ध्यान से देखिएगा। अब हम यहाँ पर फंदा बढ़ाएंगे। फंदा बना बढ़ाने का वही सिंपल तरीका, धागे को ऐसे नीडल पर घुमाते हुए लेंगे और इस फंदे को काउंट करते हुए देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी कि पहले भी हमारे दस फंदे पिंक कलर के थे, अब भी जब हमने फंदे को बढ़ाया तो दस फंदे पिंक कलर से रखेंगे। अब ये जो एक पिंक कलर का फंदा है देखिए इसको हम ग्रीन से बना लेंगे। अब बाकी के फंदे हम ग्रीन से बनाते हुए जाएंगे। ये देखिए लास्ट तक हमने ग्रीन फंदे बनाए हैं और दो फंदे हमें अब यहाँ पर बगैर बुने छोड़ने हैं। सिलाई को यहीं से टर्न करेंगे और जो फंदे जिस कलर से भी नज़र आएंगे उसी कलर से बनाते हुए सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। ध्यान रखिएगा ये राइट साइड है तो धागे को बैक साइड में क्रॉस करके आगे लाएंगे और जो फंदे जिस कलर के हैं उसी कलर से बनाते हुए सिलाई को कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ तक हमने सिलाई कंप्लीट कर ली। अब फिर से देखिएगा यहाँ पर हम फंदा बढ़ाएंगे, धागे को ऐसे नीडल पर लपेट कर लाएंगे और देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस फंदे पिंक कलर से बना लेंगे। फिर से ये एक कलर का फंदा ग्रीन से कर लेंगे और यहाँ से फिर से हमें वही ग्रीन फंदे बनाने हैं और लास्ट में हमें दो फंदे छोड़ने हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने ये ग्रीन फंदे बना लिए। फिर से हम यहाँ पर दो फंदे छोड़ेंगे बगैर बुने और यहीं से सिलाई को टर्न करते हुए जो फंदे जिस कलर से नजर आएंगे उसी कलर से बनाते हुए सिलाई को कंप्लीट करेंगे। ये देखिएगा इस सिलाई हमने कंप्लीट कर ली। फिर से देखिए यहाँ पर एक फंदा बढ़ाएंगे और देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस फंदे पिंक कलर से बुन लेंगे। ये एक फंदा ग्रीन कलर से बुनेंगे। अब फिर वही लास्ट में तक हम ग्रीन कलर से फंदों को बनाते हुए जाएंगे और फिर से हम यहाँ पर लास्ट में दो फंदे छोड़ेंगे। तो इस तरह से हम हर बार एक एक फंदा बढ़ाएंगे स्टार्टिंग में और लास्ट में दो फंदे बगैर बुने छोड़ेंगे और पिंक कलर के फंदे हमारे दस ही रहेंगे हमेशा। ये देखिए तो यहाँ पर फिर से हमने दो फंदे यहाँ पर छोड़ देने हैं, सिलाई को टर्न करेंगे और जो फंदे जिस कलर से नज़र आएंगे उसी कलर से बनाते हुए सिलाई कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमें इसी तरह से फंदों को बढ़ाते जाना है और यहाँ पर हमें दो दो फंदे कम करने हैं। तो इस तरह से करते हुए देखिए जैसे मैंने यहाँ पर तीन फंदे आपको बताए हैं इस तरह बढ़ाते हुए, तो यहाँ हमें टोटल दस फंदे बढ़ाने हैं। पिंक कलर के फंदे हमारे दस ही रहेंगे, इधर एक फंदा हम ग्रीन कलर का करते जाएंगे, ये देखिएगा इस तरह से। और यहाँ पर हम दो दो फंदे छोड़ेंगे, दस बार हमें फंदों को छोड़ना है और इधर भी हमें दस फंदे बढ़ाने हैं। तो ये कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे का प्रोसेस देखेंगे। और देखिए इस तरह से हमने पत्ती को कंप्लीट किया है। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा आप, हमने एक एक करते हुए यहाँ पर दस फंदे बढ़ाए हैं और यहाँ पर दो दो करते हुए देखिए मैंने दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अट्ठारह, बीस फंदे छोड़ दिए हैं। और यहाँ पर देखिए हमारे तीन, छः, नौ, दस फंदे, यानी कि ये दस फंदे जो पिंक कलर के आपको नजर आ रहे हैं ये हमारे बढ़े हुए फंदे हैं। यहाँ से यहाँ तक हमारे वो फंदे हैं जो हमने यहाँ पर कास्ट ऑन किए थे। टोटल देखिएगा हमारे तीस फंदे हैं। देखिए तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अट्ठारह, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस और ये तीस, और ये हमारे दस फंदे बढ़े हुए हैं। अब देखिए, अब ध्यान से देखिएगा हमें क्या करना है। अब हम इन दस फंदों को यहाँ पर बंद करेंगे। ये जो हमने दस फंदे बढ़ाए थे इन्हें हम बंद करेंगे। देखिए सिंपल तरीके से, ये देखिएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, और ये जो लास्ट का फंदा है देखिए इसको ग्रीन कलर के फंदे को आगे ले आएंगे और इसको इधर लेते हुए ये देखिएगा ध्यान से देखिएगा ग्रीन कलर से इसको फंदे को हम बंद कर देंगे। तो हमारे टोटल यहाँ पर देखिए दस फंदे बंद हो गए। अब देखिए यहाँ से काउंट करेंगे तो ये देखिएगा अब हम पूरी सिलाई तीस फंदे हमारे ये ग्रीन कलर से बुन लेंगे और साथ में हम ये पिंक कलर का धागा भी लेकर जाएंगे। अब देखिए ध्यान से देखिएगा यहाँ से काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पिंक कलर के धागे को भी ऐसे ले लेंगे, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस फंदे हमने ग्रीन कलर से बुन लिए। अब जो बाकी के बीस फंदे हैं वो हम यहाँ पर देखिए पिंक कलर से बुनेंगे, यानी कि हमारा यहाँ पर अगला राउंड स्टार्ट हो जाएगा जो हमने फर्स्ट रो से बनाया था। सिंपल जो हमने दो सिलाइयाँ बनाई थी फर्स्ट रो से, ये हमारी वो वाली रो है। तो यहाँ से देखिए हमने इन्हें सारे फंदों को पिंक कलर से बनाना है जो हमारे बीस फंदे हैं। मैं आपको लास्ट में ये भी बताऊंगी कि हमें इसमें फंदों का हिसाब कैसे रखना है।
तो ये देखिएगा हमने ये पूरी सिलाई यहाँ पर पिंक इस तरह से बनाई है कि 10 फंदे हमने ग्रीन कलर से बनाए और 20 फंदे पिंक कलर से। अब हम एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे और जो फंदे जिस कलर से नज़र आएंगे उसी कलर से बनाते हुए सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये देखिएगा। और इसके बाद हम जब यहाँ से स्टार्ट करेंगे वही एक एक फंदा बढ़ाते जाएंगे और लास्ट में दो दो फंदे कम करते जाएंगे। और यहाँ पर हम अब 10 फंदे जैसे हमने यहाँ पर पिंक कलर के चलाए थे, यहाँ ग्रीन कलर के चलेंगे। तो इस तरह से हमारे ये राउंड यहाँ पर बनते जाएंगे। मैं दिखाऊंगी मैंने इसे किस तरह से कंप्लीट किया है। तो देखिए यहाँ पर हमने इसको इस तरह से कंप्लीट किया है। इसी, देखिए इसी राउंड को हमने यहाँ से स्टार्ट किया था, आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ से फिर हमने अगली पत्ती यहाँ से स्टार्ट करी। तो इस तरह से बनाते हुए हमने इसे 14 राउंड में कंप्लीट किया है, यानी कि 14 राउंड इसमें हमने बनाए हैं और ये काफ़ी बड़ा बना है। आप देखिए इसकी सिलाई करने का एक आसान सा मैं आपको तरीक़ा बना बताऊंगी, नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे कि हमें इसकी सिलाई कहाँ पर कैसे करनी है। तो वो देखिएगा। अब सबसे पहले तो हम इसके फंदे बंद करेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा अब हम इसके फंदे बंद करेंगे। फंदे हम सारे इसके ग्रीन कलर से बंद करेंगे। यहाँ तो हमें पत्ती ऑफ करने के फंदे बंद करने हैं, जो हमारे एक्स्ट्रा फंदे हैं। देखिए जो हमारे 10 फंदे थे वो एक्स्ट्रा, वो तो हमें ग्रीन कलर से ही बंद करने हैं। और बाकी के जो हमारे 30 फंदे हैं वो भी हम यहाँ पर ग्रीन कलर से बंद करेंगे। ये देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। इसको धागे को यहाँ पर आप पक्का कर दीजिए। ये देखिए इस तरह से करते हुए मैंने इसको पहले से कट करके रखा था यहाँ से, और इसको हम यहाँ पक्का कर देंगे। बाद में हम यहाँ से धागे को कट कर देंगे। तो यहाँ से हम सारे फंदे जितने भी हैं ये सबको हम यहाँ ग्रीन कलर से बंद करेंगे। तो ये फंदे बंद कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस पत्ती को हमें यहाँ से लेकर और यहाँ जहाँ तक ये आपको पिंक कलर नज़र आ रहा है, हमें इस पत्ती को यहाँ तक इस तरह से सीना है, बिल्कुल सफाई के साथ कि हमारी पत्ती कंप्लीट हो जाए। और इसको यहाँ से छोड़ देना है। तो यहाँ से यहाँ तक हम इसकी सिलाई करेंगे। तो यहाँ मैं सिलाई कर लेती हूँ। सिलाई बिल्कुल सिंपल है, मिलाते हुए आपको यहाँ से यहाँ तक इसको सिल देना है। बस ध्यान रखना है कि पिंक कलर बिल्कुल इसके अंदर फिट हो जाए। तो ये सी लेते हैं हम यहाँ पर, फिर मैं आपको सीने के बाद इसको दिखाऊंगी कि सिलने के बाद ये कैसा लगता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने इसको सिलकर कंप्लीट किया और मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पर हमने इसकी सिलाई की है, हमने ग्रीन कलर के धागे से बंद किया। तो देखिए यहाँ पर कितनी सफाई से यहाँ पर हमारी सिलाई आई है। यहाँ पर मैंने इसे पिंक कलर के धागे से सिया है, यानी कि देखिए ये हमारा बैक साइड में चला गया है ग्रीन कलर, पिंक कलर के धागे से मैंने इसको सिया है। तो देखिए कितनी सफाई के साथ हमारी पत्ती कंप्लीट हो गई है और बहुत ही प्यारा लगता है बनने के बाद। इसको आप ट्राई करें और अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए doormat, एक नए Thalposh के साथ। तब तक के लिए thank you.